नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की जोन ओ टाबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, जोन ओ टाबलेट को कैसे लेना चाहिए, और जोन ओ टाबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते है और यह भी डिस्कस करेंगे की जोन ओ टाबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, जोन ओ एक ब्रैंड नेम है, जोन ओ टाबलेट के अंदर दो एंटिबायोतिक दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, जोन ओ टाबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन सेफ फैफरों में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खासी होने पर, पेट में इंफेक्शन होने पर, टाइफाइड होने पर, दांतों या मसूरों में इंफेक्शन होने पर, जोडों या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर, पेशाब में इंफेक्श या तवचापर कोई infection होने पर भी doctor zone और टाबलेट को लेने की सला दे सकता है. शरीर में infection होने पर बुखार हो सकता है. इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी conditions है जिन में आपका doctor zone और टाबलेट को लेने की सला दे सकता है. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में जोन और टाबलेट की वज़ा से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में जोन और टाबलेट की वज़ा से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधज्मी होना, चक्कर आना, भूप कम लगना, मोह का स्वाध खराब होना, वचा पर रैशिस होना, वचा पर खुजली होना, पेट में दर्ध होना, सिर्दर्ध होना और दस्त होना आदी साइड इफेक्स जोन ओर टाबलेट की वज़र से हो सकते हैं अब हम discuss करेंगे की zone o tablet को कैसे लेना recommended होता है zone o tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर जोन और टाबलेट को दिन में दो बार लेने की सला देते हैं। जोन और टाबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। अब हम डिसकस करेंगे की जोन और टाबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। जोन और टाबलेट को लेने के बाद और जोन और टाबलेट को लेने से पहले दो घंटे तक पेट में गैस और एसिडिटी को कम करने वाली एंतासिड दवाओं और आईरन सप्लिमेंस के साथ जोन और टाबलेट को नहीं लेना चाहिए। जोन और टाबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए, जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने जोन और टाबलेट को लेने की सला दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक जोन और टाबलेट को लेने से एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है, और एं जोन और टाबलेट को केवल उतने समग तक ही लेना चाहिए, जितने समाई के लिए आपके डॉक्तर ने जोन और टाबलेट को लेने की सलाँ दी है। जोन और टाबलेट वाइरल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बेमारी से पीडित व्यक्तियों में जोन और टाबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका जोन और टाबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं